Hey everyone this is Megha आज हम एक्सो kitty की आगे की स्टोरी कंटिन्यू करते हैं। kitty ड्रीम में होती है, उसकी नींद खुल जाती है। वो ये सब क्यू को बताती है। क्यू kitty से पूछता है कि तुम्हारे ड्रीम में कौन था? डे था? kitty कहती है, नहीं, कोई और था। kitty को देखकर लगता है कि वो बताना नहीं चाहती। वो थोड़ी घबरा जाती है। मिन्हो भी वहाँ आ जाता है। वो कहता है कि kitty सही है। कई बार हम उन्हें देखते हैं ड्रीम में जो हमें पसंद नहीं होते। फिर हमें बातों बातों में पता चलता है कि मिन्हो ने भी अपने ड्रीम में kitty को देखा था। तभी एलेक्स वहाँ आ जाते हैं और कहते हैं, तुम सब बड़ी मुसीबत में पड़ चुके हो उस पार्टी की वजह से। यूरी की मॉम यूरी को डांटती है क्योंकि सोशल मीडिया पे उन दोनों की फ़ोटो आई होती है, यूरी और डे की, कि वो दोनों ड्रिंक कर रहे हैं। यूरी की मॉम कहती है, इन सब की वजह से तुम्हारे डैड की रेपुटेशन खराब हो रही है। अब इसे ठीक करने के लिए तुम्हें चर्च जाना होगा। स्कूल में डे यूरी से नेकलेस का कहता है कि तुमने वो नेकलेस क्यों चुराया? यूरी कहती है कि मुझे जलन हो रही थी कि मैं शायद तुम्हें खो दूँगी। फिर यूरी वो नेकलेस kitty को देने जाती है। रूम में kitty नहीं होती। वो उसकी रूममेट से पूछती है कि kitty कहाँ है। रूममेट बताती है कि kitty तो एक हफ़्ते से रूम में नहीं आई। यूरी कहती है कि हाँ मुझे पता है वो कहाँ होगी। प्रोफेसर ली सभी स्टूडेंट को पनिश करते हैं क्योंकि पार्टी में सबने ड्रिंक की होती है। प्रोफेसर ली kitty को thanks कहते हैं क्योंकि kitty की वजह से ये सब हो रहा होता है। अब ये सुन मिन्हो बहुत गुस्सा हो जाता है कि तुम थी वो। अब यहाँ यूरी की एंट्री होती है। वो kitty की मॉम का नेकलेस पहनकर आती है। डे उससे कहता है कि तुमने ये नेकलेस क्यों पहना है? यूरी बोलती है कि ब्रेकअप का सोचना भी मत, नहीं तो मैं प्रोफेसर को बता दूँगी कि kitty बॉयज़ डोम में रहती है। तभी kitty वहाँ आ जाती है और वो नेकलेस मांगती है। फिर प्रिंसिपल वहाँ आती है। उस नेकलेस को देख प्रिंसिपल कहती है कि यूरी तुमने मेरा नेकलेस पहना हुआ है? तभी kitty कहती है, नहीं, ये मेरा नेकलेस है। प्रिंसिपल कहती है अच्छा मुझे लगा कि मेरा है। प्रोफेसर ली जिन्हा से पूछते हैं कि ये नेकलेस तुमने और ईव सॉन्ग ने एक साथ लिया था ना? तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि kitty ईव की बेटी है? जिन्हा कहती है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यूरी और kitty ये सब नोटिस करते हैं। अब ली मेडिसिन को ये कहकर चले जाते हैं कि स्टूडेंट्स का ध्यान रखना। मेडिसिन सबको कहती है कि तुम्हें जो करना है करो, तुम्हें चिल करना है चिल करो, कहीं जाना है जाओ। बस डोर पर कोई देखता रहे कि प्रोफेसर ना आए। यूरी kitty को लेकर अपने साथ चली जाती है और कहती है कि मुझे पता है तुम डे के साथ रहती हो। बस मुझे ये जानना है कि मेरी मॉम और तुम्हारी मॉम का क्या कनेक्शन है। तुम्हारी मॉम का नाम सुनकर मेरी मॉम क्यों चौंक जाती हैं? यूरी और kitty सब पता करने के लिए 1993 ईयर वाली बुक ढूंढती है। उन्हें नहीं मिलती। फिर यूरी कहती है कि लगता मेरी मॉम ने उसे भी गायब कर दिया। वो दोनों नेकलेस को लेकर बात करते हैं कि तुम्हारी मॉम मेरे नेकलेस को देखकर अपना क्यों कह रही थी? लगता है तुम्हारी मॉम ने और मेरी मॉम ने मिलकर ये नेकलेस लिया होगा, वो दोनों बेस्टीज होंगी। और शायद उनके बीच में लड़ाई हुई होगी मिस्टर ली को लेकर। kitty और यूरी बुक ढूँढने के लिए प्रिंसिपल के ऑफ़िस में चली जाती हैं। वहाँ यूरी को पता लगता है कि उसकी मॉम ने जुलियाना को स्कूल से निकाला है। kitty को भी पता लग जाता है कि प्रिंसिपल को पहले से ही पता था कि वो सॉन्ग ईव की बेटी है। अब प्रोफेसर लाइब्रेरी में आ जाते हैं और सभी को लंच ब्रेक देते हैं। मेडिसिन को कहते हैं कि तुम्हें जो खाना है वो इस पर लिख देना। मीनू बताता है कि kitty क्या खाएगी, ये सुन डे हैरान हो जाता है और मीनू से पूछता है कि तुम्हें कैसे पता kitty क्या खाएगी। तभी प्रोफेसर रोल कॉल करने वाले होते हैं, यूरी और kitty वहाँ नहीं होती, इसलिए सब टेंशन में आ जाते हैं। उनका ध्यान भटकाने के लिए फ्लोरिन उनसे बात करने जाता है और उनसे उस बुक की बात करता है जो वो पढ़ रहे थे। वो कहता है कि मुझे भी ये बुक पढ़नी है। प्रोफेसर बोलते हैं कि मेरे पास इसकी एक कॉपी है जो घर पे पड़ी है, अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो मैं तुम्हें लेकर आ जाऊंगा। फ्लोरिन कहता है हाँ मुझे ये पढ़नी है। प्रोफेसर कहते हैं चलो कोई तो है जो पढ़ने वाला है। फिर वो बुक लेने के लिए अपने घर चले जाते हैं। क्यू kitty को कॉल करता है कि प्रोफेसर घर आ रहे हैं। kitty क्यू को बताती है कि वो प्रोफेसर के घर आई हुई है। प्रोफेसर घर पहुंच जाते हैं, वो दोनों छुप जाती हैं। प्रोफेसर ली गाते हुए नाचते हुए बुक लेते हैं और चले जाते हैं। यहाँ kitty यूरी से कहती है कि ये मेरी मॉम का फेवरेट सॉन्ग था। यूरी भी kitty से कहती है मेरी मॉम का भी। फिर उन्हें बुक मिल जाती है। वो बुक में देखती हैं कि उनमें दोनों की मॉम है, उन्होंने वो नेकलेस ही पहन रखा है। kitty पिक को देखकर कहती है मैं सब कुछ समझ गई। यूरी kitty को उसका नेकलेस पहना देती है। अब वो दोनों स्कूल चले जाते हैं, पर प्रोफेसर ली जल्दी लाइब्रेरी में पहुंच जाते हैं। kitty और यूरी वहाँ नहीं पहुंच पाती। ये देख मेडिसिन प्रोफेसर ली का ध्यान भटकाती है। kitty और यूरी मौका देख वहाँ अपनी सीट पे बैठ जाती हैं। यूरी क्यू से उसकी स्मार्ट वॉच मांगती है कॉल करने के लिए। क्यू kitty के पास जाता है। वो उसे यूरी को घूरते हुए देखता है तो वो समझ जाता है कि kitty ने यूरी को ही अपने ड्रीम में देखा था। अब इनकी पनिशमेंट खत्म हुई। वो एलेक्स को अपनी और यूरी की मॉम की पिक दिखाती है। वो बताती है कि इसमें मेरी मॉम प्रेग्नेंट नहीं है। एलेक्स कहता है मतलब मैं जिन्हा का बेटा हूँ, यूरी मेरी बहन है। अब यूरी और डे बाहर आते हैं। वहाँ मीडिया वाले थे जिन्हें यूरी ने ही बुलाया था। वो डे से ब्रेकअप कर लेती है, धीरे से कहती है कि तुम अब आज़ाद हो। kitty वहीं ये सब देख रही होती है। डे kitty के पास भाग कर जाता है और उसे किस कर लेता है। अब सब अपनी अपनी लाइफ में खुश हैं। kitty डे के साथ, मिन्हो मेडिसिन के साथ, क्यू फ्लोरिन के साथ। kitty डे को वापस पाने के बाद भी हैप्पी नहीं होती। kitty डे से पूछती है कि तुम्हें मुझसे प्यार था तो तुमने यूरी के साथ वो फेक रिलेशनशिप क्यों किया? मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनना चाहती हूँ पर मुझे तुम पे ट्रस्ट नहीं है। फिर हम देखते हैं कि वो सारे एक ट्रिप पर जा रहे होते हैं। kitty क्यू से बात करती है कि डे थोड़ा अलग हो गया है, वो पहले की तरह नहीं है। क्यू कहता है कि क्या तुम उसे बताओगे कि तुमने अपने ड्रीम में यूरी को देखा था? kitty कहती है नहीं, वो सिर्फ एक ड्रीम था। सब बस में चढ़ते हैं। kitty डे से कहती है कि मैं एलेक्स के साथ बैठूंगी। डे कहता है ठीक है। kitty एलेक्स के साथ बैठ जाती है। एलेक्स उसे बोलता है कि तुम अपने बॉयफ्रेंड के साथ नहीं बैठोगी? kitty कहती है नहीं, मुझे आपसे बात करनी है। एलेक्स कहता है उसी टॉपिक पर। एलेक्स बोलते हैं कि मैं खुद जानना चाहता हूँ कि जिन्हा मेरी मॉम है कि नहीं, अब मैं खुद जिन्हा से बात करूंगा। kitty कहती है कि मैं बहुत खुश हूँ, वो अपनी मॉम के बारे में जान पाई। kitty एलेक्स को उसका बेबी बैज दे देती है जो कि उसकी मॉम के पास था।
और कहती है कि शायद मॉम ने ये सच हाइड करने के लिए हॉस्पिटल में अपना नाम दिया था। अब सब कैंपिंग के लिए डेस्टिनेशन पर पहुँच जाते हैं। वहाँ एलेक्स सबको पेयर बनाने के लिए कहता है। यूरी कहती है कि मैं kitty के साथ जाऊँगी। एलेक्स kitty से बोलता है कि दोस्ती दोस्ती में तुम उसे बता मत देना कि वो मेरी बहन है। टेंट में kitty यूरी से कहती है कि कुछ सही नहीं लग रहा है। जब डे और तुम फेक रिलेशनशिप में थे तब भी सही नहीं था और अब जब डे और मैं पास आ गए हैं तब भी सही नहीं है। ये सब सुन यूरी उसे बता देती है कि हाँ वो सब रिलेशन फेक था। kitty कहती है कि तुम ऐसा क्या छुपा रही हो? यूरी kitty को बता देती है कि वो गे है और मेरी फैमिली मुझे एक्सेप्ट नहीं करेगी, इसलिए मैंने ये सब नाटक किया था। मिन्हो भी अपनी मॉम को बताता है कि उसका रिलेशनशिप भी मेडिसिन के साथ बहुत अच्छा चल रहा है। अब यूरी kitty से कहती है कि तुम घबरा गई हो मेरा सच सुनकर। kitty बोलती है, नहीं, मैं तुम्हें समझ सकती हूँ, तुमने ये सब प्यार के लिए किया था। यूरी उसे बताती है कि डे बहुत अच्छा है, उसने मेरी बहुत हेल्प की है। अब यूरी और kitty जुलियाना के बारे में बात करते हैं। यूरी कहती है कि अब वो आइलैंड पर रहती है, मुझे उसका पता तक नहीं है, ना मेरे पास उसका नंबर है। kitty कहती है, मेरी बहन मार्गो भी वहीं रहती है, मैं उससे बोलकर जुलियाना का पता लगा सकती हूँ। यूरी कहती है कि तुम मेरे लिए अब जुलियाना को ढूंढोगी? kitty कहती है, हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैं मैच मेकर हूँ। नेक्स्ट डे kitty डे से बात करती है, वो अभी भी उससे गुस्सा होती है। अब सारे स्टूडेंट उस जगह को साफ करते हैं क्योंकि वहाँ पे बाढ़ आई हुई थी। क्यों देखता है कि फ्लोरिन अब अपने फोन में ही बिजी रहता है, उसके पेरेंट्स का डाइवोर्स होने वाला है, उसके मॉम और डैड उसे अलग अलग बुला रहे हैं। फ्लोरिन गुस्से में अपना फोन काट देता है। वो क्यू को बताता है कि उसके मॉम और डैड हर दिन उसकी कस्टडी के लिए फाइट करते रहते हैं, वो थक चुका है इन सबसे और उसके ग्रेड कम हुए तो उसे यहाँ से निकाल दिया जाएगा। इधर kitty यूरी को गुड न्यूज़ देती है कि जुलियाना मिल गई। तभी वहाँ के पॉप स्टार ओशन पार्क आता है अपनी दादी के साथ। मेडिसिन उसे देख पागल हो जाती है, कहती है कि मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ। वहीं डे के पास kitty को मनाने का एक प्लान होता है जिसमें उसे यूरी की हेल्प चाहिए होती है। यूरी kitty को रेडी करती है कि तभी वहाँ एक स्पाइडर आ जाती है। स्पाइडर को देख kitty को कस के पकड़ लेती है। अब kitty को फीलिंग्स आने लगती है पर वो अपने आप को संभाल लेती है। फिर वहाँ डे आता है, दोनों डेट पर चले जाते हैं। वहीं मिन्हो भी डेट की तैयारी करता है मेडिसिन के साथ। मिन्हो उसका इंतजार करते करते सो जाता है। मेडिसिन आती है, वो मिन्हो को बताती है कि वो ओशन पार्क की दादी के साथ थी। मिन्हो कहता है, तुमने मुझे उनकी दादी के लिए डिच किया। मेडिसिन कहती है, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ। मिन्हो कहता है, मैं ये रिलेशनशिप सीरियस में चाहता था और अब मैं तुम्हारे साथ आगे नहीं बढ़ सकता। यहाँ kitty और डे एक दूसरे को बताते हैं कि वो दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं। अब kitty वापस आ जाती है, वो यूरी को बताती है कि सब बहुत अच्छा रहा। kitty के पास एक कॉल आता है, वो कहती है ये जुलियाना का कॉल है। kitty अपना फोन यूरी को दे देती है। अब यूरी और जुलियाना को बात करते देख kitty को बहुत बुरा लगता है, उसे अच्छा नहीं लगता, वो सैड फील करती है। इस स्टोरी को यहीं स्टॉप करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।